Hi friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज आपको अडेनियम के प्लांट की repotting कैसे करना चाहिए, किस तरह से सॉइल मीडिया लेना चाहिए, repotting के बाद किस तरह से प्लांट की केयर करनी चाहिए, उसे कहाँ रखना चाहिए, ये सभी बातें आज आपसे शेयर करेंगे। हमारा अनुभव आपको बताएंगे, हम किस तरह से अडेनियम के प्लांट की देखभाल करते हैं, repotting के बाद सॉइल मीडिया कैसा लेते हैं, ये सभी तो बातें आपको बताएंगे ही। ये देखिए, हर साल तो हम वैसे repotting नहीं करते, ज़रूरत पड़ने पे ही अडेनियम के प्लांट की हम रिपोर्ट करते हैं। ये जो आपके सामने दिख रहे हैं, ये दो दो साल के हमारे अडेनियम के प्लांट है। तो देखिए इसके कोडेक्स कितने अच्छे हो गए हैं, बड़े-बड़े इसके कोडेक्स हैं। इसे रिपोर्ट करना है क्योंकि इसके पॉट छोटे हो गए। अगर हम अभी इसे रिपोर्ट नहीं करेंगे तो बहुत जल्दी ये पॉट को तोड़ देंगे, फोड़ देंगे, इसलिए रिपोर्ट कर रहे हैं। और सॉइल मीडिया हमने कैसे लिया है ये भी आपसे शेयर करेंगे ही। बहुत ही रिच सॉइल मीडिया हमने लिया है और इससे बहुत ही अच्छे हमारे अडेनियम के प्लांट चलते हैं। आपको हमेशा ही हर सीज़न में अडेनियम के प्लांट की ग्रोथ अच्छी दिखाते ही है, इसके फ्लावर्स भी दिखाते रहते हैं, साल भर हमारे अडेनियम फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो बहुत ही रिच सॉइल मीडिया हम लेते हैं और बहुत कम सामग्री इसमें डालते हैं, बहुत कम सामग्री लेकिन पोषक तत्व से भरी हुई ये मिट्टी है अडेनियम के लिए। और सभी अडेनियम के लिए हम ऐसा ही सॉइल मीडिया लेते हैं, soilmixture बनाते हैं ताकि हमारे अडेनियम के प्लांट अच्छे चले। कुछ लोग तो पता नहीं इसमें repotting करते वक्त अडेनियम के प्लांट के मिट्टी में क्या-क्या मिलाते हैं, क्या-क्या नहीं। इतनी सारी सामग्री होती है, इतने सारी चीज़ें उसमें मिट्टी में डाल देते हैं। उसमें से एक चीज़ का नाम ज़रूर लेना चाहेंगे, बोन मिल। सबसे ज़्यादा अडेनियम के प्लांट को दिया जाता है, उसके मिट्टी में मिलाया जाता है। क्या ये सही है? कहाँ से ये बोन आते हैं? किस तरह से ये, किस किस के बोन से ये पाउडर बनाया जाता है, वो आप लाते हैं, आपके प्लांट को देते हैं। क्या ये सही है? ये सोचने वाली बात है। देखिए फ्रेंड्स, सभी प्लांट को पॉट के बाहर हमने निकाला है और दो तीन घंटे की सनलाइट इसे हम ज़रूर देते हैं। पॉट के बाहर निकालने के बाद कुछ मिट्टी इसमें से निकाल दी है और कुछ मिट्टी अभी लगी है, तो ये एक दो तीन घंटे सनलाइट देने के बाद सूख जाएंगी तो अच्छे से ये मिट्टी निकल जाएंगी।
नल के नीचे इसे अच्छे से वॉश कर देंगे, पूरी मिट्टी इसकी निकाल देंगे। दो तीन घंटा सुबह की सनलाइट देना बहुत ज़रूरी है। वो इसलिए कि कुछ फंगस वगैरह रहा तो निकल जाता है। वैसे हमारे सभी के सभी प्लांट छोटी से छोटी इसकी रूट्स भी बहुत ही हेल्दी है, कहीं पे भी कालापन या फंगस नहीं लगा है। तो हमारे अडेनियम के जो भी प्लांट्स हमने निकाले सभी के सभी बहुत ही अच्छे हैं। इसको सुखाने के बाद अच्छे से नल के नीचे वॉश कर लेंगे, उसके बाद इसकी जो भी मिट्टी बची है वो निकल जाएंगी। तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं अडेनियम के प्लांट को पॉट से कैसे बाहर निकालना चाहिए, किस तरह से निकाले। देखिए, जब भी हम अडेनियम के प्लांट को रिपोर्ट करना चाहते हैं या करना चाहते हो आप, तो इसे दो तीन दिन पानी नहीं देना चाहिए। और इसकी हमने हार्ड प्रूनिंग पहले ही कर दी थी। हार्ड प्रूनिंग पहले से अच्छे से कर देंगे तो repotting के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इसका वेट बहुत ज़्यादा होता है। तो पहले आप हार्ड प्रूनिंग या सॉफ्ट प्रूनिंग जैसे भी आपके प्लांट की ज़रूरत है वो कर देंगे, उसके बाद रिपोर्ट करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। दोनों भी एक साथ कर सकते हैं। अडेनियम के प्लांट को रिपोर्ट करना है तो दो चार दिन आप इसे पानी मत दीजिए, क्योंकि पानी आप देंगे तो मिट्टी इसकी गीली रहेंगी तो यह आसानी से निकलेगा भी नहीं। तो तीन चार दिन हमने इसको पानी नहीं दिया है देखिए, और बहुत ही धीरे धीरे से प्लांट को बाहर निकाला है। और उसी तरह से अभी देखिए इसे पानी नहीं दिया है तो बहुत सारी मिट्टी अपने आप निकल जाएंगी, लेकिन मिट्टी थोड़ी सख्त है देखिए। तो जो भी रूट्स में मिट्टी लगी है वो धीरे धीरे हमें निकालना होगा। ये देखिए पॉट के नीचे हम बहुत सारी ऐसी कंकर बारीक छोटे छोटे डाल देते हैं ताकि ड्रेनेज होल अच्छा रहे। तो धीरे धीरे इसकी हम मिट्टी निकालेंगे फ्रेंड्स। देखिए, अगर आप चाहते हो इसके रूट्स को, जो छोटे छोटे रूट्स है उसे काटना चाहते हो, आप नहीं रखना चाहते हो, तो आप इसके रूट्स अभी निकाल दें। जैसे ये ड्राई है तब इसकी मिट्टी निकालने के बाद हम इसके रूट्स नहीं निकालेंगे क्योंकि हमें पसंद नहीं है, हम ऐसा ही रहने देते हैं। अगर इसके रूट्स निकलते हैं या आप कैंची से काटते हो तो वहाँ डैमेज हो जाता है, फिर उसे फंगिसाइड पाउडर लगा के दो तीन दिन छोड़ना होता है, जब तक वो पोर्शन जो हमने कट किया है वो सूखता नहीं है तब तक। तो हमारे पास उतना टाइम नहीं रहता, तो आप इसके रूट्स जो एक्स्ट्रा के हैं उसे काट भी सकते हो या वैसे ही रहने दे सकते हो, चॉइस आपकी है। तो देखिए बहुत अच्छे से इसकी मिट्टी निकल रही है। तो हमें तुरंत ही रिपोर्ट करना होता है, इसलिए हम इसके रूट्स को पूरे कट नहीं करते हैं। बहुत अच्छे से इसकी मिट्टी अभी निकल रही है और कुछ बच जाएंगी तो इसे नल के सामने लेके जाएंगे और पूरी मिट्टी इसकी निकाल देंगे।
कभी भी आप रूट्स को कट करते हो तो उसे फंगिसाइड पाउडर लगा के कम से कम दो तीन दिन वैसे ही छोड़े, तुरंत रिपोर्ट नहीं करें। वैसे आप रिपोर्ट करेंगे तो उसका कट पोर्शन जो है वो उसका घाव है तो सूखता नहीं है तो उसी से फंगस लगने का डर होता है। अंदर पानी चला जाए तो प्लांट भी ख़राब होने की या मरने की संभावना होती है तो इसलिए आप रूट्स को ना काटे तो चलेगा। और काटना है, आपके पास टाइम है तो काट भी सकते हो, फिर से बोल रहे हैं। लेकिन फंगिसाइड पाउडर अच्छे से लगा के आप उसे दो तीन दिन ड्राई होने के लिए छोड़ दें, उसके बाद ही रिपोर्ट करें। देखिए, इतना बड़ा प्लांट है, ये दो साल का प्लांट है और हमने सीड से ही प्लांट को उगाया था। इसे अभी दो साल हो गए हैं। हमारे जो मदर प्लांट है अडेनियम के, उसके ही सीड से ही इसे ग्रो किया था। और इतने सारे रूट्स होने के बाद ही, बाद भी पूरे के पूरे अच्छे रूट्स से देखिए, कहीं पे भी कालापन नहीं, फंगस नहीं, कुछ भी नहीं। ऐसा ही है सभी हमारे अडेनियम का रिजल्ट, कहीं पे भी कोई भी डैमेज नहीं है। अगर होता तो इसे हम दो तीन दिन छोड़ देते, उसे फंगिसाइड वगैरह इसकी ट्रीटमेंट करने के बाद ही रिपोर्ट करते हैं। इसे अभी तुरंत ही रिपोर्ट करेंगे। तुरंत तो नहीं, उसके पहले कुछ काम करना है। दो घंटे इसे लगेंगे। तो सबसे पहले तो इसको लेके जाएंगे, नल के नीचे लेके जाएंगे, इसको अच्छे से नहलाएंगे। पूरी मिट्टी उसकी निकाल ली है और देखिए कुछ प्लांट्स हमने इसमें डाल दिए हैं। ये फंगिसाइड का पाउडर है और उसका लिक्विड हमने बनाया है, इसमें डाला है पानी में और दो घंटे के लिए छायादार जगह में रख के फिर ऐसा ही हम दो तीन घंटे ऐसा ही छोड़ देते हैं। तो ये भी एक बहुत अच्छी इसकी ट्रीटमेंट हो जाती है। एक तो हमने पहले इसको धूप दिखाया दो तीन घंटे, दो तीन घंटे उसके बाद हम फंगिसाइड पाउडर में, इन्हें फंगिसाइड पाउडर का पानी बना के ऐसे दो तीन घंटे डुबो के रखते हैं। जो भी सूक्ष्म ऐसे कीटाणु हो, फंगस हो, तो कुछ भी इसमें अगर होगा तो वो निकल जाएगा। तो दो प्रक्रिया करना बहुत ज़रूरी होता है, उससे आपका अडेनियम का प्लांट फंगस से बचा रहेगा, उसमें फंगस नहीं लगेगा और हमेशा हेल्दी ही आपके प्लांट बने रहेंगे। ये जो मिट्टी बनी निकाली है पॉट में से, इसको एक दो दिन सुखा के दूसरे पॉट में यानी दूसरे प्लांट में यूज़ करेंगे। और हमेशा अडेनियम के प्लांट को हम रिपोर्ट करते हैं तो पहले से बड़े साइज़ के पॉट में ही रिपोर्ट करें, थोड़ा बड़ा ही पॉट ले, क्योंकि एक दो साल तो उसमें से अच्छे से चले। अगर आपके हिसाब से आप हर साल रिपोर्ट करते हो तो वो हिसाब से पॉट लीजिए। हम तो जब तक इसका पॉट ख़राब नहीं होता या कोडेक्स बड़ा नहीं होता तब तक तो रिपोर्ट नहीं करते हैं। अभी हम जो प्लांट रिपोर्ट कर रहे हैं, कम से कम इसमें दो साल तक अच्छे से चलेगा। तो वो हिसाब से हमने पॉट लिया है। तो चलिए सबसे पहले आपको बता देते हैं हमारे अडेनियम के लिए मिट्टी हमने कैसे ली है। देखिए 50 परसेंट हमने मिट्टी ली है और 25 परसेंट पत्तियों की खाद हमने इसमें मिलाई है। आप कोई भी खाद मिला सकते हो, बर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद, किचन वेस्ट अच्छा होगा पुराना वो ले सकते हो या पत्तियों की खाद ले सकते हो। पत्तियों की खाद हमारे घर की भी बनी होती है और इसमें 25 परसेंट हमने राइस हस्क मिलाया है, क्योंकि हमारे यहाँ की बहुत ज़्यादा चिकनी मिट्टी है तो इतना राइस हस्क मिलाना हमें बहुत ज़रूरी होता है। तभी जाके लाइट वेट, हल्की भुरभुरी और पोषक तत्व से भरी हमारी ये मिट्टी बन जाती है। और उसके बाद हमने इसमें राख डाली है और राख का हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा मतलब हर मिट्टी में हम राख ज़रूर डालते हैं। इतनी सारी मिट्टी हमने मिलाई बनाई है तो इसमें दो तीन मुट्ठी हमने राख डाली है। अगर मिट्टी में आप राख मिलाते हो तो ये फंगिसाइड का भी काम करती है, तो केमिकल वाला फंगिसाइड आपको डालने की ज़रूरत नहीं होगी। और ये खाद खाद का भी काम करती है। ये बहुत सारे पोषक तत्व राख में होते हैं, कैल्शियम होता है, पोटेशियम होता है और बहुत सारे ऐसे इसमें पोषक तत्व होते हैं, हमारे प्लांट को हेल्दी रखने में मदद करते हैं, फंगस से बचाते हैं, इसलिए राख का यूज़ ज़रूर किया करें। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी हमने ये पॉट को भरना स्टार्ट किया है। पॉट कैसे भरते हैं हम बताते हैं। तो इसमें वैसे हम वो बारीक वाली बजरी तो डालेंगे ही, उसके पहले ये गमले के टूटे हुए टुकड़े हैं वो भी डाल देंगे, डबल कवर करेंगे ताकि ड्रेनेज होल हमेशा अच्छे रहे, पानी इसमें ना रुके। क्योंकि ये हम नहीं डालते हैं तो अगर मिट्टी यहाँ तक पहुँच गई तो ड्रेनेज होल बंद होने की संभावना होती है, इसलिए डबल कवर कर रहे हैं। पहले टूटे हुए गमले के जो टुकड़े होते हैं उससे कवर किया है और ये बजरी डाल रहे हैं। देखिए बहुत सारी हम बजरी इसमें पहले डाल देते हैं। देखिए दो तीन इंच इसमें ये बारीक बजरी डाली है, इसलिए होल भी हमने बहुत छोटे-छोटे किए। ये बजरी हमें डालना था ताकि बड़े होल करते थे तो ये निकल जाते थे, इसलिए इस तरह से हमने यहाँ तक पॉट पूरा भरा है। ऐसा हम पॉट भरते हैं तो ड्रेनेज होल हमेशा अच्छे रहते हैं, क्योंकि दो तीन साल से हम ऐसा ही कर रहे हैं। और जो आपको मिट्टी बना बताई है कैसी बनाई है वही मिट्टी है। और इसमें पहले मिट्टी डाल देंगे। देखिए इस तरह से बहुत कम पहले मिट्टी डालेंगे, ज़्यादा मिट्टी नहीं डालेंगे।
और हाँ, हम इसमें कोयले भी मिलाते हैं, वो बताना हम भूल गए हैं। तो एक पॉट में तीन चार कोयले हमारे ज़रूर होते हैं। कोयले हम मिट्टी में मिलाते हैं तो मिट्टी को शुद्ध करने का काम कोयले करते हैं। और एक्स्ट्रा का पानी पॉट में चला गया वो भी खींच लेता है, तो इसलिए कोयले ज़रूर डालें। चार पाँच डालें, दस डालें, पंद्रह डालें, आपके पास जैसे हो उस तरह से आप कोयले डाल सकते हो। देखिए उसके बाद हमने मिट्टी डालने के बाद सूखे पत्ते डाले हैं। ये चीकू के प्लांट के पत्ते हैं, अच्छे से ड्राई हो गए हैं। आप सोच रहे होंगे कि यहाँ सूखी पत्तियाँ हम क्यों डाल रहे हैं। देखिए सूखी पत्तियाँ हम हमेशा ही डालते हैं, उसके बिना हमारा repotting का काम अधूरा होता है। सूखी पत्तियाँ हम डालते हैं तो ये धीरे धीरे डिकम्पोज होता है और होते हैं और प्लांट को खाना मिलते रहता है। तो वैसे ड्राई कंपोस्ट बहुत कम मिलाते हैं, साल में दो तीन बार ही हम ड्राई कंपोस्ट देते हैं। repotting के बाद ऊपर से इसलिए हम ऐसी पत्तियाँ मिलाते हैं तो हमेशा प्लांट को अच्छे पोषक तत्व मिलते रहते हैं और हमारा अडेनियम का प्लांट हमेशा हेल्दी रहता है। कभी-कभी खा, खाद नहीं देना हुआ तो भी पत्तियों में से खाना हमारा प्लांट लेते रहता है। इसलिए जब भी हमें अडेनियम के बड़े प्लांट रिपोर्ट करने हैं तो हम सूखी पत्तियां उसमें डालते हैं और इससे बहुत अच्छा अनुभव हमें आया है। हमारे अडेनियम पे हमने अच्छे रिजल्ट हमेशा ही देखे हैं। सूखे पत्ते डालने के बाद अच्छे से मिट्टी से हमने कवर कर दिए हैं फिर से, और उसके बाद हल्दी पाउडर मिलाया है और जो वाइट वाला पाउडर दिख रहा है ये ट्राइकोडर्मा है। तो देखिए बहुत ही अच्छी तरह से अडेनियम प्लांट के लिए repotting के लिए पॉट तैयार किया है। बहुत कम ऐसी चीज़ें हमने मिलाई है और सही मायने में फ्रेंड्स हम आपको बताना चाहते हैं, ये ऐसा आप रिपोर्ट करेंगे बहुत कम खर्चे में, बहुत कम सामग्री में, तो आपका प्लांट बहुत ही अच्छा चलता है, हेल्दी बना रहता है। 99% फंगस लगने का डर नहीं होता है। देखिए जो प्लांट आपके सामने निकाल निकाला था वही प्लांट है और इसे इस तरह से हमने पॉट में बिठा दिया है और इसमें हम ऊपर से जो मिट्टी बनाई है वो डालेंगे। अच्छे से पहले उसको सेट कर ले कि आपको कहाँ कैसे बिठाना है पॉट में आपके प्लांट और पॉट के हिसाब से। इस तरह से मिट्टी डाल के अच्छे से दबा दीजिए। हल्के हल्के हाथों से अच्छे से प्रेस करके मिट्टी को अच्छे से कवर करें। ज़्यादा रूट्स ऊपर नहीं दिखना चाहिए, इस बात का ख्याल रखें। और जहाँ भी ऐसा लगता है कि मिट्टी कम हो गई है वहाँ फिर से अच्छे से डालें।
कुछ दिन के बाद मिट्टी ये नीचे दब जाएंगी, तो जितना हम ऊपर ऊपर भर रहे हैं मिट्टी ऐसे आपको नहीं दिखेंगी। दो तीन दिन में ही ये मिट्टी नीचे चली जाएंगी और जो इसका कोडेक्स का पोर्शन है और भी ऊपर आएगा। इसका रिज़ल्ट हम आपको दिखाएंगे। बहुत सारे अडेनियम के प्लांट हमने रिपोर्ट किए हैं। अडेनियम को repotting करने के बाद आठ दस दिन तक छायादार जगह में रखें, ब्राइट लाइट आती हो ऐसी जगह रखें, डायरेक्ट तेज सनलाइट में मत रखिए आठ दस दिन तक कम से कम। देखिए बहुत अच्छे से सेट हो गया है ये अडेनियम का प्लांट, अच्छा लग रहा है। अभी हम इसमें पानी डालेंगे। देखिए जो आपको बताया था कि फंगिसाइड में हमने अडेनियम के प्लांट डुबो के रखे थे, उसमें रखे थे, वही पानी है जो बचा है, तो वही पानी अभी इसमें दे रहे हैं। अच्छे से पानी दे देंगे, ड्रेनेज होल से पानी बाहर निकलेगा। इतना पानी देना चाहिए क्योंकि अभी समर है, मार्च महीना है, तो इसे पानी अच्छे से देना चाहिए। हर दूसरे दिन पानी हल्का हल्का देते रहे। चेक करें, अगर बहुत ज़्यादा मिट्टी गीली है, ऊपर से लग रही है तो पानी मत दें, लेकिन ड्राई ऊपर से मिट्टी लग रही है एक दो इंच तो पानी इसे हर दूसरे तीसरे दिन ज़रूर दें। फिर से कह रहे हैं, कह रहे हैं ब्राइट लाइट में रखें, छायादार जगह में रखें। आठ दस दिन के बाद इसे बाहर निकालें, पूरे सनलाइट में आप रख सकते हो। बार बार इसे हिलाए नहीं, थोड़ा सा भी इसे धक्का नहीं लगना चाहिए, नहीं तो ये डिस्टर्ब हो जाएगा। तो ऐसी जगह रखें जहाँ कोई ज़्यादा आता जाता नहीं हो। कहने का मतलब है इसे आठ दस दिन तक धक्का नहीं लगना चाहिए, हिलना नहीं चाहिए। इस तरह से अडेनियम का प्लांट आप रिपोर्ट करेंगे तो देखिए फ्रेंड्स बहुत अच्छे से ये प्लांट चलेगा और सभी अडेनियम का रिज़ल्ट हम आपको दिखाएंगे। बहुत अच्छे से ये सेट हो गया है अभी और ड्रेनेज होल से पानी भी बाहर निकला है। अभी पानी ज़्यादा पिएगा ये क्योंकि पूरी ड्राई मिट्टी थी। तो ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से हम रिपोर्ट करते हैं हमारा अनुभव और हम कैसे अडेनियम की repotting करते हैं वो शेयर किया है। बहुत जल्द हम सोलह साल के जो अडेनियम के प्लांट हैं हमारे उसे भी रिपोर्ट करना है। तीन चार साल हो गए उसे रिपोर्ट नहीं किया है, तो इस बार सोच रहे हैं कि उसे भी रिपोर्ट करेंगे, तो उसका भी वीडियो आपसे शेयर करेंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.